नमस्कार, स्वागत है आपका Sweta Classes में। और बच्चों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोगों ने 2021 का CDP का और Environmental Studies के जो क्वेश्चंस थे उनको डिस्कस कर लिया है। 2020 में हम लोगों ने CDP के क्वेश्चंस को आज सुबह ही डिस्कस किया है, ठीक है। अब रात में आपको Environmental Studies का ये वीडियो मिल जाएगा। कल हम लोग 2019 CDP और फिर उसके बाद Environmental Studies को कंप्लीट करेंगे। 2020 का CDP का पेपर अगर आप लोगों ने देखा है वीडियो के माध्यम से तो आपको ये पता चला होगा कि क्वेश्चंस कैसे रिपीट होते हैं। सारे ही क्वेश्चंस आपके रिपीट थे। 2020 के सारे क्वेश्चन 2021 में पूछे गए थे। ऑलराइट, आज हम लोग Environmental Studies अब डिस्कस करने जा रहे हैं। तो जैसा कि आप जानेंगे, बिना टाइम वेस्ट किए हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में आपके लिए उपलब्ध है। तो चलिए देखते हैं कि हमारा Environmental Studies हमसे क्या कहता है। और वीडियो क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले यदि किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारी, ओपिनियन, फीडबैक, समस्या, सुझाव, तो प्लीज़ उसको कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, ठीक है। With over 50 students in her class, Vani wants to engage them in an activity which involve maximum number of sense to enhance learning. Which of the following activities will be suitable for this purpose? अपनी कक्षा में 50 से अधिक छात्रों के साथ वाणी उन्हें एक ऐसी गतिविधि में जोड़ना चाहती है जिसमें सीखने को बढ़ाने के लिए अधिकतम संख्या में इंद्रियां शामिल हों, ठीक है। निम्न में से कौन सा क्रियाकलाप उपयुक्त कार्य के लिए ठीक होगा? दिए गए आंसर्स पे आप लोग ध्यान नहीं देंगे। आंसर्स को हम लोग एक ऐसी ट्रिक के साथ पढ़ते हैं जिससे कि यदि आप ये क्वेश्चन पढ़ के कंफ्यूज भी हो जाएं तो आप ऑप्शंस देख करके इस चीज़ का अंदाज़ा लगा सके कि आप अपने सही आंसर पे कैसे पहुंचेंगे। अब सबसे पहले हम ये देखेंगे कि हमारे पास इसमें से नेगेटिव वर्ड्स कौन-कौन से हैं। फील्ड ट्रिप पॉजिटिव है, रिसोर्स पॉजिटिव है, ग्रुप डिस्कशन पॉजिटिव है, स्मार्ट क्लासरूम पॉजिटिव है। इसका मतलब हमारे सारे ही ऑप्शंस पॉजिटिव हैं। अब इन पॉजिटिव ऑप्शन में सबसे ज़्यादा पॉजिटिव क्या है, कैसे करेंगे? Organising field trip to a nearby place, यानी कि आपके आसपास कोई भी अगर गार्डन है तो आप वहाँ बच्चों को ले जाएंगे और वो गार्डन में जो भी, अ, प्लांट्स वगैरह होंगे, जो भी होंगे, वो उनको देखेंगे और जब देखेंगे तो नॉर्मल सी बात है कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं उस चीज़ को इंगेज करेंगे, उस चीज़ को रिलेट करेंगे और फिर उस चीज़ के बारे में हंसी मजाक या कुछ भी करेंगे, ठीक है। इसका मतलब वो एक ग्रुप में सीखने की कोशिश करेंगे। ग्रुप डिस्कशन अपने आप में पॉजिटिव तो है, लेकिन ग्रुप डिस्कशन कभी-कभी एक डिबेट का भी रूप धारण कर लेता है, ठीक है। तो सबसे अच्छा है कि बच्चा जहाँ पर खुद ही एक्टिव हो। तो बच्चा, अब हमने इन सारे ऑप्शंस में देख लिया कि हमारा जो बच्चा है वो फील्ड ट्रिप पे ज़्यादा, अ, एक्टिव है, फील्ड ट्रिप पे वो फ्री है, वो जा रहा है, इधर उधर दौड़ रहा है, वो चीज़ों को देख रहा है, वो उनको रिलेट कर रहा है। उसने कोई भी फूल, पेड़ या पौधा देखा तो उसने बोला अरे ये तो हमारे गांव में भी है, ये तो हमारे घर में है, ये हमारे मोहल्ले में, ठीक है। तो क्या होता है उससे बच्चे, फिर कोई दूसरा बच्चा बोलेगा हाँ सेम टू सेम ऐसा ही हमारे यहाँ भी है, तो उस चीज़ के ऊपर बातचीत जो होती है वो बढ़ जाती है।
Why does Iqra encourage her learner to read newspaper and magazine in EVS? Iqra अपने शिक्षार्थियों को ईवीएस में समाचार पत्रों और पत्रिकाओं को पढ़ाने के लिए क्यों प्रोत्साहित करती है? क्योंकि इकरा चाहती है कि जो बच्चे हैं वो रियल वर्ल्ड से जुड़ जाएं। ऑप्शन नंबर थ्री आपका बिल्कुल सही है। इसके अलावा इकरा इसलिए अपने बच्चों को मैगजीन और न्यूज़पेपर पढ़ने को कहती है <coughs> ताकि वो प्रतिस्पर्धी बने, यानी कि कॉम्पिटिटिव बने। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है ना ही वो एंटरटेनमेंट का कोई सोर्स है। न्यूज़पेपर और मैगजीन जिन लोगों की हैबिट होती है वो तो पढ़ते हैं, नहीं तो बहुत से लोग इसको बहुत बोरिंग भी कंसीडर करते हैं। और इंडिपेंडेंट, आप न्यूज़पेपर पढ़ के इंडिपेंडेंट नहीं बनने जा रहे, इंडिपेंडेंट बन-, बनने के लिए आपको चार पैसे कमाने की ज़रूरत है। ऑप्शन नंबर थ्री, बच्चा किसी भी चीज़ को रियल वर्ल्ड के साथ जोड़ेगा तो वो उसके लिए कहीं ना कहीं बेनिफिशियल ही रहेगा। Questioning as a strategy in teaching learning of EVS is used for, यानी कि पर्यावरण अध्ययन में प्रश्न करने को एक युक्ति के रूप में उपयोग किया जाता है। क्या, क्यों, कैसे, कहाँ, किस लिए। प्रश्न के कुछ माध्यम है, क्या, क्यों, कैसे, कहाँ, किस लिए। यदि आपका टीचर आपको कुछ पढ़ाता है तो आप उससे पूछते हैं कैसे, क्यों, ये काम मैंने किस लिए किया है। इवन आप अपने घर में भी पूछते हैं। कभी-कभी आपके पेरेंट्स इस चीज़ से इरिटेट भी होते होंगे, पर आपके पेरेंट्स इरिटेट हो सकते हैं, आपकी टीचर इरिटेट नहीं हो सकती है। क्योंकि अगर टीचर के क्लासरूम में इस टाइप के बच्चे हैं जिनके अंदर बहुत क्यूरियोसिटी है, बहुत जिज्ञासा है जानने की, तो वो एक हेल्दी क्लासरूम को, एक हेल्दी वातावरण को डिनोट करता है। तो जो क्वेश्चंस पूछने की युक्ति है, टेक्निक है, लर्न क्वेश्चनिंग स्ट्रेटजी है ईवीएस में, वो बच्चे के अंदर की जिज्ञासा को पैदा करता है, अराउजिंग क्यूरियोसिटी इन क्लासरूम, कक्षा कक्ष में जिज्ञासा को बढ़ाने के लिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो है वो बस बिल्कुल सही चीज़ है। ये एक मैप पे आधारित प्रश्न है जो कि आपसे ईवीएस में पूछे ही जाते हैं। दो प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर आपको क्वेश्चन पढ़ के डायरेक्ट आंसर बताते हैं। यहाँ पर आप एक काम करिए, इस क्वेश्चन को स्किप ही कर देते हैं, हम लोग इस पर डायरेक्ट आपको आंसर बता देते हैं। तो इसका आंसर हंड्रेड मीटर ड्यू ईस्ट है। In which of the following state the meaning Torang is jungle. नीचे दिए गए कौन से राज्य में तोरांग का अर्थ जंगल होता है, यानी कि जैसे जंगल को तोरांग कहा जाता है, तो बच्चों ये झारखंड में कहा जाता है। ऑप्शन नंबर वन आपका एकदम सही है। एक a boy boarded a train on, एक लड़का है जो चार जून को ट्रेन पे बैठता है, उसकी ट्रेन रात में साढ़े दस बजे चलती है। वो पाँच जून पूरा ट्रेवल करने के बाद छः जून को सुबह साढ़े चार बजे अपनी जगह पे पहुंच जाता है। तो उसके द्वारा जो डिस्टेंस कवर की गई है during this time travel is one one four five, यानी कि एक हज़ार एक सौ पैंतालीस किलोमीटर की दूरी उसने तय की है। आपको एवरेज स्पीड निकालनी है, तो एवरेज स्पीड निकालने के लिए आप इसका टाइम देख लेंगे, ठीक है। टाइम अपॉन डिस्टेंस आप कर देंगे और टाइम देखेंगे तो आप ये देखेंगे कि चार तारीख को बच्चा साढ़े दस बजे पहुंचता है, पाँच तारीख को वो पूरा चौबीस घंटा ट्रेवल करता है और छः जून को वो सुबह साढ़े चार बजे। तो आप इसका टाइम निकाल करके जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका एकदम करेक्ट आंसर है।
Which one of the following statement not true for the honey bees and bee hives? नीचे दिए गए कौन सा कथन मधुमक्खियां और छत्तों के विषय में सही नहीं, यानी कि जो मधुमक्खियों के छत्ते आपने अपने घर में देखे होंगे उनके बारे में कौन सा कथन सही नहीं है। तो there are only a few male in the hives, only तो अपने आप में ही निगेटिव शब्द है, इसको हम देखते ही काट देंगे। Every bee hives has one queen bee, बिल्कुल सही बात है, हर मधुमक्खी के छत्ते में एक मधुमक्खी रानी होती है। Male bees are very important, male bees बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं होते, जितने भी मधुमक्खियों के छत्ते लगे होते हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ फीमेल ही होती हैं, ठीक है। तो आपसे पूछा गया नॉट ट्रू, तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है बच्चों वो आपका ट्रू नहीं है। Today we can not think of food without chillies. आज के टाइम पे हम लोग तीखा खाना बहुत पसंद करते हैं, इवन बहुत लोग तो एक्स्ट्रा चिलीज़ भी खाते हैं। तो क्या आपने कभी यह सोचा है कि व्यापारी हमारे देश में इसे कहाँ से लाए थे, किस देश से लाए थे? तो बच्चों जो चिलीज़ है, जो मिर्चें हैं, वो साउथ अफ्रीका से आई थी। ऑप्शन नंबर वन आपका बिल्कुल सही है। ईवीएस के question most of the time सारे बुकिश ही होते हैं, ठीक है। अगर तीस क्वेश्चन है तो आप ये मान के चलेंगे कि आपको बीस से इक्कीस क्वेश्चन तो बुक के ही मिलेंगे और वही आठ से नौ कुछ पेडागॉजी के क्वेश्चन मिल जाते हैं। Consider the following function for plants. आपको प्लांट्स के लिए फंक्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा सही है और कौन सा गलत है। अ, जो प्लांट्स होते हैं वो सब पौधे को सहारा देना ठीक है, प्रोवाइड ह्यूमस, ह्यूमस प्रदान नहीं करते हैं। अ, प्लांट्स तो एन-, फ्रेश एयर आपको प्रोवाइड करते हैं, एक अच्छा एनवायरनमेंट प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। ह्यूमिडिटी, ह्यूमस या घुटन, इस टाइप की चीज़ें प्लांट्स नहीं देते। आ, फूड को स्टोर करते हैं, एब्जॉर्ब वाटर एंड मिनरल, बिल्कुल सही बात है। आपका ऑप्शन ए, सी और डी जो है वो बिल्कुल सही है। Which one of the following is not a union territory of India? निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का संघ शासित प्रदेश नहीं है? तो बच्चों मणिपुर आपका बिल्कुल सही जवाब है। Which among the following produce crude petrol oil petroleum? निम्नलिखित में से कच्चे तेल पेट्रोलियम का उत्पादक कौन है? कच्चे तेल की जब हम लोग बात करेंगे तो Bombay High and West Bengal, Gujarat and Tamil Nadu. Option number four जो है वो आपका बिल्कुल सही है। The constitution of a country was prepared under the leadership of, हमारे देश का संविधान निम्नलिखित में से किसके नेतृत्व में बनाया गया? तो हम सभी लोग जानते हैं father of our Indian constitution is doctor Bhimrao Ambedkar. Pochampally एक टाउन है, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। Pochampally is a town of southern state of India which is famous for its beautifully design bright coloured Pochampally saris. Pochampally दक्षिण भारत का एक टाउन है, एक सिटी है, एक शहर, एक कस्बा है, जो कि अपने ब्राइट यानी कि गाढ़े चमकदार रंगों के लिए बहुत फेमस है। यहाँ तक कि पोचमपल्ली की साड़ियाँ भी बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं। तो और भी जैसे बुनाई बुनाई के जो काम है वो वहाँ के बहुत फेमस है। तो ये फेमस तो बहुत है पोचमपल्ली में, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, लेकिन आपको ये बताना है कि पोचमपल्ली जो कस्बा है वह अब किस राज्य का भाग है। तो बच्चों ये तेलंगाना का भाग है। ऑप्शन नंबर फोर जो है आपका बिल्कुल सही है।
Select from the following a group of eatable each member of which is rich in iron. निम्नलिखित में से खाद्य पदार्थों के उस समूह को चुनिए जिसके प्रत्येक सदस्य में लोहे तत्व प्रचुर मात्रा में होते हैं। मतलब आपको उस ग्रुप को चूज करना है जिसमें आयरन की मात्रा ज़्यादा होती है। Amla, spinach and jaggery, option number 3 आपका बिल्कुल सही है। Select from the following a group of bird each member of which is able to see distinctly the object 4 time as far as we can see. निम्नलिखित में से पक्षियों का वह समूह चुनिए जिसका प्रत्येक सदस्य हमारी तुलना में 4 गुना अधिक दूरी से वस्तुओं को स्पष्ट देख सकता है। तो बच्चों देखिए, बहुत ये अगर आपने बुक नहीं पढ़ी ना इन्वायरमेंट की, पहली बात तो ये आपके बुक के क्वेश्चन है, ठीक है। अगर आपने बुक पढ़ी है तो आप इनको देखते ही कर देंगे। उन बच्चों के लिए जिनको लगता है कि अरे हमने मैम बुक तो पढ़ी थी, हमने नोट्स भी पढ़े थे, हमने आपका वीडियो भी देखा था, बट स्टिल हम भूल गए, तो ऐसे क्वेश्चन को पढ़ के आप अपना कॉमन सेंस लगा सकते हैं कि आपसे उस पक्षी के बारे में, आपसे उस, अ, बर्ड के बारे में पूछा गया है जो आ-, ह्यूमन से 4 गुना ज़्यादा दूरी से, अधिक दूरी से वस्तु को देख सकती है। तो 4 गुना ज़्यादा जब दूरी से देखेगी तो हमको ये पता है क्या कौवा 4 गुना ज़्यादा दूरी से देख सकता है? कौवा तो हमारी खुद की छतों पे बैठा हुआ रहता है, उसे कहाँ से देखेगा? मोर, मोर तो इतना उड़ भी नहीं पाता है, ठीक है। कबूतर नहीं, तो ये तो गलत हो गया। जब क्रो यहाँ गलत हो गया तो नॉर्मल सी बात है यहाँ भी गलत हो गया। अब हमारे पास एक ही बचता है, ठीक है। और हम सभी जानते हैं बाज, चील, गिद्ध ये सब कितनी ऊंचाई पर उड़ते हैं, ठीक है ना। तो दूसरा आप इनकी उड़ान से भी इस चीज़ का आइडिया लगा सकते हैं कि ये जो पक्षी है ये बहुत ऊंचा उड़ते हैं, बहुत ऊपर से उड़ते हैं। इवन मतलब हम लोग जब बचपन में <laughs> बचपन में हम लोगों से कहा भी जाता था कि अगर चील उड़ रही है तो उसको बराबर एक टक मत देखो, वो आंखें नोच लेती है, वो इतना दूर से देखती है, ठीक है। तो कुछ अपने बेसिक बचपन के कॉन्सेप्ट्स भी अगर आप लगाते हैं तो आप सही आंसर तक बहुत आसानी से पहुंचते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, in which one of the following state most villages construct their wooden houses 3 to 3.5 metre above the ground on strong bamboo pillar with sloping roof. आपको ये बताना है कि नीचे दिए गए किस एक राज्य के ग्रामीण लोग अपने ढालू छत वाले लकड़ी के मकान मजबूत बांस के खंभों पर धरती से 3 से 3 दशमलव मीटर ऊंची, मतलब आप ऐसे मान के चलिए ये अगर ग्राउंड है, ये घास है, तो ऐसे बम्बू पे बनाते, ठीक है, ऐसे बनाएंगे, ठीक है। देखिए कितना अच्छा मैंने घर बना करके दिया है। ऑलराइट, मीटर ऊंचाई बनाते हैं तो बच्चों असम के लोग बनाते हैं। With respect to the location of Delhi, आपको मैप बहुत अच्छे से आना चाहिए। मैप की एक एक छोटी से छोटी जानकारी आपको पता होनी चाहिए। ईवीएस में मैप जरूर पूछते हैं। और देखिए इस बच्चे ने किस तरीके से मैप बनाया है, बट हम आपको मैप को मैप के तरीके से ही बताएंगे। जैसे यहाँ पे मैप का क्वेश्चन है, ठीक है, हम ऐसे आएंगे, और ये हो गया, क्योंकि हमने देखा है हमसे सिर्फ और सिर्फ दिल्ली, गांधीनगर गुजरात, पटना बिहार की बात की। तो आपको ये बताना है कि दिल्ली के पर्सपेक्टिव में गांधीनगर और पटना कहाँ आता है। दिल्ली यहाँ आता है, गुजरात यहाँ आता है, बिहार पटना यहाँ आएगा। ये वेस्ट है, ये ईस्ट है, नीचे को आ रहे हैं मतलब साउथ की तरफ आ रहे हैं, मतलब साउथ वेस्ट पहले गुजरात का पूछा है तो गुजरात ये है और south east, option number 3। Which one of the following did experiment with pea plant and found that pea plant has some trait which come in pair such as rough or smooth, tall or short, yellow green? यानी कि निम्नलिखित में से किसने मटर के पौधे के साथ प्रयोग किया और यह पाया कि मटर का जो पौधा होता है उसमें कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जो जोड़ियों में पाए जाते हैं, जैसे चिकने या खुदरे हो, लंबे या बौने हो, पीले या हरे। ठीक है, तो ये जो खोज थी, ये जो एक्सपेरिमेंट था, ये किया था ग्रेगोर जोहन मेंडल ने। ठीक है, ऑप्शन नंबर 3 आपका बिल्कुल सही है। Which of the following is one of the 6 theme suggested in the EVS syllabus as per NCF 2005? आपको बताना है एनसीएफ 2005 के अनुसार ईवीएस की 6 थीम क्या है। फूड, वाटर, फ्रेंड, फैमिली, शेल्टर, ये सब तो है। इसके अलावा ये तो 5 हो गई हमारी, और इसके अलावा 6 है things we make and do, option number 4। ठीक है, हिंदी में कंफ्यूजन हो गया। Things we make and do, option number 4 जो है वो आपका सही है। What should be avoided in an anecdotal record? उपाख्यान अभिलेखों में क्या नहीं दर्ज करना चाहिए? तो जो एनेक्डोटल रिकॉर्ड होता है बच्चे का, वो बच्चे की हर प्रकार की गतिविधि को नोटिस करता है, उसके अंदर सारे के सारे रिकॉर्ड्स होते हैं। ठीक है, तो उसमें आप बच्चे की स्ट्रेंथ और वीकनेस को लिखेंगे, उसका इंटरेस्ट और रिलेशनशिप लिखेंगे, लेकिन उसकी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन, उसको जजमेंट, आप उसका एक रिकॉर्ड बना रहे हैं, आप किसी तरीके का कोई जजमेंट नहीं पास कर रहे हैं। तो उसमें पूछा है कि कैसी चीज़ों को अवॉइड करना चाहिए, तो ऑप्शन ए और B, option number 2। How will you plan for an integrated EVS classroom? आप एक एकीकृत ईवीएस कक्षा के लिए कैसे योजना बनाएंगे? तो बच्चों, जब हम लोग ईवीएस क्लासरूम की बात करते हैं तो हम दो सब्जेक्ट्स को या फिर दो से ज़्यादा या फिर सब्जेक्ट्स या फिर लेसन को एक साथ कंबाइन कर देते हैं। ऑप्शन नंबर 2 आपका बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे। Puneet gave his class fifth learner an outline of human body. Puneet जो कि एक टीचर है, उसने अपने क्लास 5 के बच्चों को एक आउटलाइन दे दी है बॉडी की। ठीक है, ये देखिए ये बॉडी है और इसकी एक आउटलाइन दे दी है। अब पुनीत ने बोला है कि बच्चे अपने अपने हिसाब से डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो बनाएंगे और चैप्टर को पढ़ाने से पहले ही पुनीत ने ये गतिविधि करवाई है। तो पुनीत क्या चाहता है? पुनीत ये चाहता है कि वो यह देखे कि उसके जो स्टूडेंट्स हैं, उसके जो बच्चे हैं, उनके अंदर पाचन क्रिया से संबंधित कैसे विचार हैं, बच्चे क्या सोचते हैं। कुछ बच्चे इस तरीके से स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन करके और पूरा स्टमक बनाएंगे। ठीक है, कुछ बच्चे क्या करेंगे, कुछ बच्चे सीधे पेट बना देंगे, कहेंगे हमने खाना खाया और गले में आ, गले से सीधा पेट में आके उतर गया। तो पुनीत एज अ टीचर वो ये जानना चाहता है कि जो चैप्टर मैं बच्चों को पढ़ाने जा रहा हूँ उस पर बच्चे अपने खुद के क्या विचार रखते हैं। Which of the following is not correct with respect to formative assessment? निम्नलिखित में से क्या रचनात्मक आकलन के लिए सही नहीं है? जब बात आती है रचनात्मक आकलन की तो जो सही नहीं है वो है it is monitor students progress, it is to be reported in every quarter. Option number 2 जो है वो आपका गलत है। ये सही नहीं है कि रिपोर्ट कार्ड के प्रत्येक तिमाही में इसकी सूचना दी जानी चाहिए। Samita wanted to sensitize her learners about gender disparity and stereotype related to work. Samita जो कि एक, स्मिता जो कि एक टीचर है, वो अपने बच्चों को लैंगिक विषमता और रूढ़िवादियों के प्रति जो है संवेदनशील बनाना चाहती है। तो स्मिता को क्या करना चाहिए? स्मिता को अपने क्लास में एक ऐसे बच्चे की माँ को बुलाना चाहिए जो कि ऑटो ड्राइवर है, ताकि उसे देख करके बच्चे ये सोच सकें कि जो रिक्शा है वो सिर्फ पुरुष नहीं चलाते हैं, वो महिलाएँ भी चला सकती हैं। इवन अगर आप साउथ इंडिया की तरफ जाएंगे, आप चेन्नई वगैरह में जाएंगे तो आप ये चीज़ देखेंगे कि वहाँ पर लेडीज़ भी उतना ही काम करती हैं जितना कि पुरुष करते हैं, चाहे वो पेट्रोल पंप हो, चाहे वो शाम को फेरी लगा करके कोई भी चीज़ बेचना हो, कुछ भी करना हो, ठीक है। और जब आप रूढ़िवादिता को ख़त्म ही करना चाहते हो, उसके प्रति संवेदनशील बनाना चाहते हैं, तो आप रूढ़िवादिता मॉडल्स को थोड़ी ना प्रस्तुत करेंगे। <clears throat> समयन एक कक्षा 5 का बच्चा है जो कि आमतौर पर अपने क्लास का वर्क नहीं करता है। Samayan of class 5 usually does not do his given class work. तो जो बेस्ट तरीका है, जो बेस्ट मेजर है address the situation could be, मुद्दे को हल करने का सबसे अच्छा तरीका क्या होगा? मुद्दे को हल करने का सबसे अच्छा तरीका होगा आप बच्चे से बात करें, talk to him not his parents, ठीक है। मेक अनदर चाइल्ड, ऐसा नहीं है कि आप दूसरे बच्चे से कह देंगे ए जाओ तुम उसका काम कर दो, नहीं, वो नहीं करेगा। आप खुद बच्चे से बात करें, आप खुद बच्चे की परेशानी का पता लगाइए, आप खुद उस परेशानी पे वर्क करिए, ठीक है। Muskan organize a debate on the topic use of diesel vehicle in transportation should be prohibited. What is the purpose of organizing this debate by Muskan in classroom? Muskan ने परिवहन में डीजल वाहनों का उपयोग निषेध होना चाहिए विषय पर एक वाद विवाद का आयोजन किया है। मुस्कान के द्वारा इस विषय पर कक्षा में वाद विवाद के आयोजन का क्या उद्देश्य है? It help student in appreciating multiple perspective on the issue. यह इस मुद्दे पर छात्रों के कई दृष्टिकोणों की सहारा करने में मदद करता है, ठीक है। She want to sensitize student on the need of ban diesel vehicles. ऐसा नहीं है कि आप, आ, स्कूल क्लास में बात करके डीजल व्हीकल्स को बैन कर देंगे। It would help in knowing students views and correcting them. ये बात सही है कि आप इससे बच्चों के मत का, उनके विचारों को जान सकते हैं और उनको अगर वो कहीं गलत हैं तो आप उनको सही कर सकते हैं।
Mapping skill in EVS help develop. EVS में मानचित्र कौशल जो होता है वो पोजीशंस को बताने में मदद करता है। जैसे कि अभी आपने दिल्ली से गुजरात और पटना की पोजीशन बताई थी, तो जो ईवीएस का मैप है वो आपको पोजीशन बताने में मदद करता है। The integrated nature of EVS helps to, EVS की एकीकृत प्रकृति सहायता करती है reduce curriculum load and help children to learn meaningfully. EVS environmental studies एक ऐसा सब्जेक्ट है जो बच्चों को, अ, बाहरी वातावरण से, जो बच्चों को रियल वर्ल्ड से जोड़ने की कहीं ना कहीं कोशिश करता है। Which of the following is not a broad indicator of EVS assessment? EVS assessment का में आकलन का एक व्यापक संदेश नहीं है, स-, जो स-, संकेतक है नहीं है, वो है concept mapping. There is a paragraph in class 5 EVS textbook based on Al-Biruni's observation of construction of ponds in India some thousand years ago. What would be the purpose of including this paragraph? EVS की किताब है, उसमें अल बिरूनी जो कि एक ट्रैवलर थे वो भारत आए थे, उनके बारे में कहा गया है और उन्होंने भारत आकर कितने सारे पॉन्ड्स, नदी, तालाब, कुएँ बनवाए, उसके बारे में कहा गया है। तो चैप्टर में, बुक में ये टॉपिक डालने की क्या आवश्यकता थी? आवश्यकता यह थी कि जब बच्चे ने ये पढ़ा कि हमारे देश में एक कोई ऐसा भी ट्रैवलर आया था जिसने आकर के पॉन्ड्स का निर्माण किया, तो बच्चों को बुक के माध्यम से पता चला कि it help learners to identify source of history, ठीक है, it help learner to improve their recording of observation, नहीं, इसमें बच्चे की क्या ऑब्जर्वेशन है। It help learner to appreciate technology India, Bharat में हज़ार साल पहले जो तकनीक मौजूद थी बच्चों ने उसको अप्रिशिएट किया, बच्चों को पता चला कि अरे कुएँ आज से नहीं बने, समरसेबल का काम आज से चालू नहीं हुआ है, कुएँ बहुत पहले बनते थे, लोग बहुत पहले से पानी का इस्तेमाल करते आ रहे हैं। It help learner to appreciate the role of evidence in history, मिले हुए साक्ष्य प्रमाणों को बच्चे अप्रिशिएट कर रहे हैं, बच्चे उसकी सराहना कर रहे हैं। आपका option number A C and D जो है वो बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर 3 आपको बिल्कुल सही है। तो ये थे बच्चों 30 क्वेश्चंस ईवीएस के 2020 के। कल ट्वेंटी ट्वेंटी, अ, कल 2019 को हम लोग डिस्कस करेंगे। वीडियो आपको कैसा लगा है उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही उन बच्चों के साथ शेयर करें जो हाल ही में सीटेट की तैयारी कर रहे हैं या भविष्य में करने वाले हैं। धन्यवाद, जय हिंद।